नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज मैं आपको दस्त की समस्या से राहत पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाली हूँ। दोस्तों, डायरिया या दस्त तब होता है जब आप सामान्य की तुलना में लूज़र या फिर अधिक लगातार मल त्याग करते हैं। दस्त जो होता है वो बहुत सारे कारणों से हो जाता है, जैसे कि कभी-कभी हम हाइजीन का ध्यान नहीं रखते हैं, हैंड वॉश नहीं करते हैं, कहीं पर भी खाना खा लेते हैं जो कि क्लीन ना हो। इन सभी कारणों के चलते भी हमें दस्त हो जाते हैं। वहीं अलग-अलग प्रकार के बैक्टीरियाज, वायरस और परजीवी दस्त का कारण बन सकते हैं आपके लिए। दस्त के लक्षणों में पानी जैसे दस्त भी हो जाते हैं, कभी-कभी पेट की खराबी या ऐंठन महसूस होना, मतली और उल्टी, बुखार, भूख में कमी, ये सभी हो सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज मैं आपको इस समस्या से राहत पाने के लिए कुछ घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाली हूँ। इसकी जानकारी जानने से पहले सबसे पहले तो एक निवेदन उन लोगों से करना चाहूँगी जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं। कृपया सब्सक्राइब का बटन दबाकर हमारी सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदे भी उठा सकें। दोस्तों, दस्त की समस्या से राहत पाने के लिए जो सौंफ होती है ना, वो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। इसे इस्तेमाल करने के लिए सौंफ आधी पकी आधी कच्ची को सेक कर शक्कर मिलाकर उसे अच्छी तरह से पीस लीजिए। यह दो चम्मच लेकर आधा चम्मच घी मिलाकर नित्य चार बार खाइए दोस्तों। इससे आपके दस्तों में आपको बहुत ही जल्दी आराम मिल जाएगा। वहीं दोस्तों, यदि नित्य पाँच छः बार अगर आपको दस्त आ रहे हैं तो इसके लिए सौंफ, जीरा, धनिया इन सभी को सामान्य मात्रा में लेकर सेक लीजिए। सामान्य मात्रा में ही सौंठ और बेलगिरी मिलाकर इसे अच्छी तरह से फिर पीस लीजिए दोस्तों। फिर इसकी एक एक चम्मच तीन बार ठंडे पानी से या फिर छाछ से लीजिए, इससे आपको फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों, आपको हमारे द्वारा दी गई यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और आपको आज की जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।